भारत और जापान के जो ऑफिसियल्स हैं हों हर साल एक पर्टिकुलर टाइम होता है कि हर मिनिस्ट्री के हर ब्रांच से जुरे हुए कोई ना कोई ऑफिसियल्स मौजूद होते हैं दोनों साइट से जो कि काफी सारी इसूज पर आपस में बात करते हैं उन पर एक दूसरे का लेते हैं दूसरे के साथ मिलकर किस लेवल पर सपोर्ट के जा सकता है इसी में एक इंपोर्टन चीज थी इस पर जो है इस पर आर्फिप जिससे कि भारत नौंबर में वॉक आउट कर चुका है नौंबर के स्टरणिंग में भारत इन डिसाइड किया था कि भारत आरसी इप का हिस्सा नहीं होगा उसको लेकर जापन ने इस पूरे ट्रेद Tay dengnция कि बीच में डिसके जापन अभी पीछाता है कि भारत इसका हिस्सा बने और श्रप्ण िदरब जापन ही नहीं पर काभी सारे दूसरे देश भी चाहते हैं कि बहारत इसका हिस्सा बने disagreement van ऐसे बहुत सारे जो देश जो RCP का हिस्सा है और खास तोर पर उस्ट्रेलिया और निजलेंड तो खास तोर पर जाते हैं क्योंकि इन सब को यह चाहिए कि चाहिए कि चाइना को बैलेंस करने के लिए को एक पावर का होना जरूरी है जिसके लिए उन लोगों ने जो एक इंडिया के वाक आउट करने से एक वैक्यूम क्रियेट हो गया है उलग चाहते हैं कि वैक्यूम क्रियेट ना हो और वापिस इंडिया उसको RCP को जॉइन करें इसके लिए उलग इस हद तक भी तियार है कि भारत के सांथ रियर इनगोशियेट किया जाए और भारत जो कुछ निगोशियेशिंश में चाहता है कुछ न कुछ उस पर एगरे किया जा घाया हाला के चांसे इसके ऐसे लग रहे हैं कि फेवरी तक उनलोग के एक टाइम लाइन सेट की है वह सकता हो काफी सारी निगोशियेश